ओम ह्रीं श्रीं शीतलाय नमः। जय माता दी, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी शीतल सातें कहते हैं जिसको अष्टमी कहते हैं या बसौड़ा कहते हैं, उसके बारे में बहुत अच्छी अच्छी आपको जानकारी देने वाली हूँ। शीतला माता या माता मसानी या माता कौन सा रूप है, माता मसानी क्यों पूजी जाती है, इसमें माता कौन सी हैं ये। जैसे गंगा माता एक है, घाट अनेक हैं, वैसे ही माताएं सब एक हैं, रूप अनेक हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको बताऊंगी कि ये पूजा क्यों ज़रूरी है। अगर आप पूजा ना कर सकें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वीडियो अंत तक देखिएगा। बहुत ही जानकारी आज इसके लिए मैं आप तक लेकर आई हूँ। गुड़गांव वाली माता कहाँ जहाँ मंदिर है वहाँ बहुत सारी माताएं हैं जिन्हें माता के मतलब जो वाल्मीकि समाज के लोग होते हैं ना, उनकी भी पूजा की जाती है और इसमें कुम्हारी की भी पूजा की जाती है। तो आप मुर्गा सर पे से उतारा जाता है बच्चों के। बहुत छोटी छोटी जानकारी मैं आपको दूंगी, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। माता ठंडी माता कहते हैं इनको, माता मसानी की भी पूजा की जाती है। और माता मसानी जो होती हैं ना, वो माता नहीं होती हैं, वो सभी माताओं की सेवा करती हैं। जो स्त्रियां काल मृत्यु मर जाती हैं, माता मसानी उनके कन, माता मसानी के कंट्रोल में रहती हैं। जिससे कहते हैं ना लोग कि इस पे माता आ रही है, वो माता मसानी के रूप होते हैं। तो आप वाल्मीकि जो समाज में होते हैं ना, वो लोग आपको इसकी बहुत अच्छी जानकारी दे देंगे, जिनको पुरानी बुज़ुर्ग जो होंगे जिनको पता होगी। लेकिन मैं भी कुछ सर्च करके आप तक ये वीडियो पहुंचा रही हूं, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। शीतला माता का पूजन चैत मास के महीने में किया जाता है और जो चैत मास के महीने में यानी कृष्ण पक्ष की अष्टमी सप्तमी को ये व्रत नहीं कर पाते हैं, तो उन लोगों को या उनके घरों में क्षेत्र के हिसाब से जेठ, आषाढ़, सावन, भादों, ये चार महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी में पूजा कर सकते हैं। रक्षाबंधन के बाद जो भी सोमवार पड़ता है उसको भी शीतला सप्तमी की पूजा यानी ये माता जो होती हैं वो पूजी जाती हैं। तो हर क्षेत्र में हर उसके हिसाब से पूजा होती है। इस दिन गहरे रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए, नई झाड़ू खरीदनी चाहिए, उसकी पूजा करनी चाहिए। और आप जो भी पूजा का सामान निकालते हैं, अगर आप ऐसी जगह रहते हैं जहाँ मंदिर नहीं है, तो आप कुम्हार को या गधों को ये खाना खिला सकते हैं, क्योंकि माता की सवारी गधा होती है। और जो महिलाएं हो, होली पूजन करती हैं वो शीतल सप्तमी की पूजा ज़रूर करें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, आप अपने क्षेत्र के हिसाब से ही पूजा करें। और इस पूजा को ना सास और बहू दोनों कर सकती हैं। अगर बहू घर में बना कर रख दें तो जो घर के जेंट्स हैं वो भी पूज के आ सकते हैं। तो इसको बड़ी माता भी कहा जाता है। अपनी परंपरा के अनुसार ही ये पूजा करनी चाहिए, किसी की देख के नहीं करनी चाहिए कि वो कर रही है तो मैं भी करूं। और इस पूजा को विधवा महिलाएं जो होती हैं वो भी कर सकती हैं, जिसे हम माता मसानी कहते हैं ना, ये चौक चौराहे की माता भी होती है। तो अगर आप ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पे शीतला माता का मंदिर नहीं है या तो आप चौराहे से, चौक चौराहे से चार पांच कंकर लाकर धोकर उन्हें रखकर उनकी पूजा कर सकते हैं और बाद में उनको घर के किसी भी कोने में, छत पे कहीं रख सकते हैं। और जो भोग लगाते हैं उसको आप किसी कुम्हारी को दे आइए या आप फिर कोई भी ना मिले, गधा भी ना मिले तो आप फिर गाय को ही खिला दें। तो ये शीतल स्वभाव की जो हमारी माता होती हैं, इनके लिए आप पांच पूरी, पांच गुलगुले हलवा रखकर पूज दें और वाल्मीकि समाज को दे दें, जो हमारे सफाई वाले बहन भाई होते हैं। तो मैं ये जो वीडियो बना रही हूँ उसको बहुत ध्यान से देखिएगा। इस दिन से ही गणगौर की पूजा के लिए ज्वारे भी बोए जाते हैं। शीतला माता की पूजा एक दिन पहले शुरू हो जाती है, यानी रात को घर का सारा खाना बनाने के बाद रसोई को साफ करके पूजा का खाना बनाकर रख दें। उसके बाद उसमें खाना ना बनाएं जब तक पूजा ना हो, जब तक आपको व्रत रखना है और घर का चूल्हा भी नहीं जलाना है। तो जो ज़रूरी नहीं है पूरा परिवार व्रत रखे, पूजा करने के बाद आप नॉर्मल खाना खा सकते हैं जो भी पूजा के लिए बनाया जाता है। और रोटी और पूरी जो भी होती है ना, वो आपको ऐसे सेकनी है कि उन पर लाल रंग के निशान नहीं आने चाहिए। जो लोग चैत नवरात्रि नहीं करते हैं या या ये वाली पूजा नहीं करते हैं तो वो रक्षाबंधन के बाद पूजा कर लें शीतला सप्तमी की सोमवार के दिन। और आपको ना दीपक जला के आरती नहीं उतारनी है माता की, जल से आरती उतारनी है। लोटा का जो जल होता है वो लेकर उससे ही माता की आरती उतारी जाती है। एक मेरी बहन पूछ रही थी कि दिया जलाते जलाते नहीं है, चढ़ाते हैं, तो ऐसा ना करें, आपको दिया बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ लोटे से ही माता की आरती उतारें। और जब माता को वो लोटा चढ़ा देंगे तो उसका कुछ जल अपने घर भी लेकर आएँ, मुख्य द्वार के दोनों तरफ डाल के और मेहंदी के थापे लगाएं या स्वास्तिक बनाएं मेहंदी से, मेहंदी ठंडी मानी जाती है, और बच्चों का हल्दी से टीका लगाएं। तो ये शीतला माता की पूजा की मैं अपने बचपन से अपनी दादी, अपनी माता, अपनी मम्मी को सबको देखती आ रही कि कैसे पूजा होती है। तो मैं आपको बहुत छोटी छोटी बातें बता रही हूँ। शीतला सप्तमी, शीतला अष्टमी का पूजन बहुत विधि विधान से किया जाता है। उस दिन सिलाई नहीं करते, सुई नहीं पिरोते, चक्की नहीं चलाते। पहले गांव में चक्की चरखा होते थे तो उनको भी नहीं चलाते थे। और ये इस दिन ना आपको रोली नहीं रखनी होती है पूजा में, सिर्फ हल्दी रखनी होती है, हल्दी शुभ मानी जाती है और मेहंदी ज़रूर रखी जाती है। ठंडा खाना बनाया जाता है, जैसे चावल, दही, गुड़ से बनाते हैं। और जो शादी ब्याहों में माता की पूजा होती है ना, उस व्रत जगता है तो सुबह को तेल में खाना बनाया जाता है, वैसे ही सब चीज़ें इसमें बनाई जाती हैं। क्या क्या बनानी चाहिए सामान को वो भी मैं आपको दिखा दूंगी। वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। अगर आप पूजा नहीं कर सकती हैं तो थोड़ा सा कच्चा आटा लें, गुड़ लें, उसमें दो बूंद सरसों के तेल की डालें, कुछ पैसे सिक्के डालें, बच्चों के ऊपर से उतारें और किसी भी माता के मंदिर में या चौराहे पर रख आएँ। तो ये मैंने बहुत ही सरल विधि से आपको पूजा बताई है, शीतला माता के बारे में पूरी जानकारी दी है, मसानी माता के बारे में दी है। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो आप कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आपकी तसल्ली के लिए हम जवाब अवश्य देंगे।
अगर आपके घर के पास शीतला माता का मंदिर नहीं है तो आप नीम के वृक्ष में एक लोटा जल चढ़ाकर माता से प्रार्थना करें कि हे माँ, मेरी पूजा को मान लेना और शीतल रहना, ठंडी रहना, शीतलता का आशीर्वाद देना, आरोग्य की देवी मेरी सात पीढ़ियों तक प्रसन्न रहना, मेरे सात पीढ़ियों की रक्षा करना और अपना आशीर्वाद मेरी सात पीढ़ियों तक बना के रखना। I hope कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही सनातन धर्म से जुड़ने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। जय माता दी।